नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं the News आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। देखिए, कल मैंने विस्तार से आपको बताया था कि क्या चैट sukesh chandrashekhar ने लीक किया है और कहा जा रहा है कि ये जो चैट है ये सनसनीखेज है। सनसनीखेज है क्योंकि कई लोग इसके लपेटे में हैं और ये भी कहा जा रहा है कि ये बवाली चैट, कई लोग इसको बवाली चैट का भी करार दे रहे हैं क्योंकि देखिए ये sukesh chandrashekhar ने रिलीज किया है जेल के अंदर से बंद। उन्होंने पहले ही कहा था महाठग sukesh chandrashekhar ने, अब केसीआर की बेटी के कविता का नाम इसमें आया था और अब केसीआर की बेटी ने जब बातचीत की है मीडिया संस्थानों से तो वो बिल्कुल घबराई हुई तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन उन्होंने साफ तौर पर इनकार कर दिया कि मेरा कोई कनेक्शन महाठग कॉनमैन sukesh chandrashekhar से नहीं है। देखिए, बहुत बड़ी खबर आपकी, जहां पर अब पल्ला झाड़ती हुई के कविता नजर आ रही हैं और साफ तौर पर उन्होंने कहीं ना कहीं कुछ तो है इसमें लोचा, और लोचा ही नहीं इसमें कुछ रहस्य भी है। आखिर कैसे आपका नाम उस चैट में है और आपने साफ तौर पर आज मीडिया को कहा है कि मेरा नाम तो है ही नहीं, even I don't know who is sukesh chandrashekhar. आज पूरा देश महाठग sukesh chandrashekhar को जान रहा है और यह भी जान रहा है कि उसने aam aadmi party पर कई ऐसे गंभीर आरोप लगाए हैं और बीआरएस जो पहले टीआरएस था उसके भी लिंक इसमें हैं, यानी कि इसमें जगह का भी नाम का जिक्र किया गया है, हैदराबाद का जिक्र आया है सामने। इसके साथ ही आपको बता दें केजरीवाल के पार्टी के द्वारा 15 करोड़ रुपए घी, 15 किलोग्राम घी जो कोडवर्ड है उसका भी खुलासा हुआ था कि क्या है ये कोडवर्ड, 15 किलो घी का मतलब क्या होता है, 15 किलो घी का मतलब होता है 15 करोड़ रुपए। इसका पूरा खुलासा कल ही हो गया था। आज ये खबर सामने आई है कि के कविता ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा है कि मैं sukesh chandrashekhar को नहीं जानती हूं और मैं ये भी नहीं जानती हूं कि आखिर वो है कौन। ये देखिए एमएलसी हैं, बीआरएस की एमएलसी है के कविता और इन्होंने ये स्टेटमेंट दिया है। अब कहा जा रहा है कि डर के मारे कविता का ये स्टेटमेंट आना लाजमी है क्योंकि वो जानती हैं कि उन पर गाज गिर सकती है। अब देखिए दर्शकों, अब आपको बता दें ताजा अपडेट इसमें इसमें कहा जा रहा है कि जल्द ही sukesh chandrashekhar कई ऐसे चैट का खुलासा कर सकता है क्योंकि उसने कहा साफ तौर पर कि 700 पन्नों की चैट हिस्ट्री मेरे पास उपलब्ध है और उसमें एके यानी एके भाई arvind kejriwal का इसमें जिक्र कहा जा रहा है। इसके साथ ही आपको बता दें एसजे यानी सत्येंद्र जैन का इसमें नाम भी शामिल है, यानी कि केसीआर की बेटी के कविता का नाम, उनका नाम जो है वो कविता अक्का के नाम से उस चैट में रिलीज किया गया है। यानी कि कविता को अक्का, अक्का मतलब देखिए बहन के तौर पर हम लोग अक्का लिखते हैं और वही sukesh chandrashekhar ने किया था, लिखा था उस चैट को उसने रिलीज कर दिया है। बहुत बड़ी गाज यहां पर केसीआर के ऊपर भी गिरती हुई। हालांकि अब देखिए इसमें सच्चाई क्या है वो तो जल्द सामने आ जाएगी, लेकिन लगातार इस बात को लेकर जांच पड़ताल की जा रही है, लगातार पुलिस की टीम के द्वारा पूछताछ की जा रही है कि आखिर के कविता का क्या कनेक्शन इसमें। तो देखिए यहां पर पूरी तरीके से aam aadmi party सकपकाई हुई नजर आ रही है और कहा जा रहा है कि अब धीरे धीरे करके sukesh chandrashekhar और भी कई ऐसे गहरे पन्ने खोल सकता है। दर्शकों, बहुत बड़ी खबर आपकी, सुकेश ने यह तक कह दिया है कि मेरे ऊपर मनीष Sisodia और arvind kejriwal ने दबाव बनाने की कोशिश की थी और यहां पर कई ऐसे कोड वर्ड का खुलासा हुआ है, जहां पर आपको बता दें कि यहां चैट में लिखा गया था 15 करोड़ रुपए ट्रांसफर के बाद सुकेश ने के कविता, मतलब जैसा तथाकथित sukesh chandrashekhar लिख रहा है, बता रहा है, दावे कर रहा है, अब कितना फर्जी दावा उसका वो तो देखने वाली बात होगी, पुलिस जांच कर रही है। देखिए यहां पर उसने लिखा था अक्का डिलीवर्ड, जिसके जवाब में अक्का मतलब के कविता लिखती हैं ओके। फिर सुकेश लिखता है अक्का प्लीज इन्फॉर्म ए के यानी arvind kejriwal और एस जे, एस जे ब्रो यानी Satyendra Jain, spoken to Manish Sisodia, एक जगह चैट में लिखकर बताया गया है। दर्शकों, इस चैट को अब प्रिंट करवा दिया गया है पुलिस प्रशासन के द्वारा और इसको मुख्यालय तक भेजा जाएगा। कहा जा रहा है कि ये जो चैट है ये कहीं ना कहीं पुलिस के हर उस कोने तक पहुंच चुकी है जहां जहां arvind kejriwal को ये लग रहा था कि वो बच जाएंगे। अब देखिए यहां पर aam aadmi party पर बहुत बड़ी गाज गिर चुकी है। देखिए साउथ इंडियन ग्रुप के साथ arvind kejriwal के संबंध होने का दावा बहुत बड़े स्तर पर किया गया था, यानी उनकी बेटी इसमें पूरी तरीके से सम्मिलित है। और केसीआर की बेटी ने आज लिखा है कि मैं सुकेश को नहीं जानती हूं, तो यहां पर बचने की पूरी संभावनाएं तेज हो रही हैं और यहां लगातार जांच पड़ताल की जा रही है, यानी कि उनकी बेटी के कनेक्शन arvind kejriwal से कितने गहरे हैं इसका भी जल्द अहम खुलासा हो जाएगा। दर्शकों, अब मैं एक दो कमेंट्स ले लेती हूं। कहा जा रहा है कि केसीआर की जो बेटी है वो साफ तौर पर झूठ बोल रही है। पूरा देश जब महाठग को जान रहा है, उन्होंने ऐसे कैसे कह दिया कि मैं तो इवन sukesh chandrashekhar को नहीं जानती। उसके साथ ही आपको बता दें यहां पर एक यूजर है जो लिख रहे हैं कि the thief never admits that he और she is a thief, मतलब एक चोर अपने आप को कभी चोर नहीं कह सकता। इसके साथ ही लगातार पुलिस जांच पड़ताल कर रही है और कहा जा रहा है कि कविता और sukesh chandrashekhar की बातचीत बहुत लंबी हुई है, यानी ये जो पूरा फर्जीवाड़ा 15 करोड़ रुपए का 15 केजी घी कोडवर्ड, इसका खुलासा, अहम चैट्स के खुलासे, इसके साथ ही मनीष Sisodia, सत्येंद्र जैन, arvind kejriwal ने मुझ पर दबाव बनाया, ये खुद sukesh chandrashekhar ने कहा है। इसके भी खुलासे नए नए तरीके से होंगे। यहाँ पर पूरा पोर्ट्रेट देखिए aam aadmi party के द्वारा क्या किया जा रहा है कि हम पाक साफ हैं, हमारा जो संबंध है वो है ही नहीं, हमें फंसाया जा रहा है। लेकिन यहाँ पर साउथ के साथ शराब कांड को कहीं ना कहीं हवा दी गई है। साउथ के ग्रुप के कई लोग ऐसे शामिल हैं। अरुण पिल्लई का खुलासा हो चुका है। अरुण पिल्लई ने 15 करोड़ रुपए ट्रांसफर करने का काम किया था और एमएलसी गाड़ी में लिखे हुए रेंज रोवर कार में एमएलसी लिखा हुआ था, जो गाड़ी बताई जा रही है के कविता की हो सकती है। अब देखने वाली बात होगी यहां पर जो के कविता ने साफ तौर पर पल्ला झाड़ लिया है कि मैं तो सुकेश को जानती भी नहीं, इसमें और जांच में क्या खुलासे होने वाले हैं, क्योंकि यहां पर 700 पन्नों की चैट में अभी केवल 5 पेज को रिलीज किया गया है और इतनी बड़ी गाज सत्येंद्र जैन, arvind kejriwal, जिनका नाम ए के भाई यानी arvind kejriwal के भाई के नाम से जिक्र सुकेश ने किया है और यहाँ कविता को अक्का बताया है, कविता अक्का। ये पूरा चैट का मामला जो है वो कब तक लंबित हो जाता है और यहाँ पर अभी इस मामले में सरकार क्या एक्शन लेगी। अभी तो खैर देखिए, अभी जिम्मेदारी तौर पर ये खबर सामने नहीं आई है। कहा जा रहा है कि महाठग sukesh chandrashekhar खुद बहुत बड़ा झूठा है, वो कितने झूठ बोल सकता है। लेकिन देखिए, इसका मतलब ये नहीं है कि उसका कनेक्शन arvind kejriwal से नहीं है। arvind kejriwal ने कई बार उसका नाम लिया है और कहा है कि BJP तो कुछ भी कराती है, BJP तो महाठग से मुझे जोड़ देती है, मनीष Sisodia को महाठग के साथ कनेक्शन बता देती है। अगर आपका कनेक्शन नहीं था तो सत्येंद्र जैन के फोन नंबर कैसे लीक हुए? अगर आपका कनेक्शन नहीं था तो आपके aam aadmi party के एजेंट अरुण पिल्लई इस मामले में कैसे फंसा हुआ है? शराब कांड को लेकर आपके एक एक करके एक एक मंत्री जेल जा रहे हैं, उसका आपने क्या उत्तरदायित्व तय किया है? इसके साथ ही शराब कांड को लेकर इतना बड़ा एक्शन सरकारी एजेंसियों के द्वारा आपके मंत्रियों पर किया जाता है और आप जमानत नहीं करवा पा रहे, इसका मतलब मामला लंबा है, इसका उत्तर दीजिए। और अब देखिए, अब केसीआर को उत्तर देना पड़ेगा। जी हाँ, तेलंगाना के मुख्यमंत्री को उत्तर देना पड़ेगा उनकी बेटी के साथ क्या कनेक्शन है। Even I don't know him ये बोलने से काम नहीं चलेगा जो उनकी बेटी के कविता ने कहा है। तो दर्शकों, पूरे विस्तार से मैंने आपको समझा दिया के कविता के ऊपर गाज गिरने के बाद वो बौखला गई हैं और साफ तौर पर कह रही हैं कि मैं sukesh chandrashekhar को नहीं जानती हूं। जो भी आपकी राय आप कमेंट में बताइए। आपका बहुत शुक्रिया।